हाई मैं हूँ अर्चना अर्चनाच की चंदेशी तरका चैनल में आप सभी का वेलकम है मेरी आज की रेस्पी मूली का चटपटा अचार तो चली देखते हैं इसको कैसे बनाते इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले 500 ग्राम मूली लिया उनको वाश किया अची तरीके से फ तरीके से गल्म हो गया तो मैंने इसमें डाला सर्षू और उसको तब तक सौटे करेंगे जब तक की चटकणी नहीं लगी जब सर्षू हमारी चटकने लगी तो इसमें डालेंगे मूली जिनको नोगों ने काटके दूप में सुखा लिया था एक से दो मिनिट के लिए हम इ पेस्ट होने तक ग्राइंड कर लेना है अब हम इसमें डालेंगे तर्मरीक यानि के हल्दी पाउडर लाल मिट्च पाउडर नमक स्वाधा अनुसार नमक थोड़ा सा अचार में अधिक जाता है साट्रिक एसिट अगर आपके पास नहीं है तो आप लेमन जूस का भी उज़ कर सकते हैं साट्रिक एसिट हमारे अचार को प्रिजर्ब भी करता है उसे खटापन भी आता है हम सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अचार जब हमारा अच्छी तरीके से ठंडा हो जाएगा तो अब हम इसको एक एरटेट जार में भर लेंगे और दो से तीन दिन के लिए हम इसको धूप में रख देंगे दो दिन बाद ही अचार अमारा खाने लायक हो जाता है यानि अचार खाने के लिए रेडी हो जाता है तो अगर आपको मेरी ये रेस्पी पसंद आती है तो प्लीज लाइक, शियर और सबिस्क्राइब प्लीज प्लेज प्लेज दे बेल आइकोन बटन इसे मेरी आने वाली रेस्पी की नोटिफिकेशन आप सभी तक बहुत ईजली भी में पहुश सके और मेरी कोई भी रेस्पी आप से मेसना हो थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो अर्चना